राधे राधे भक्तों, आज हम आपको magh Purnima अर्थात बत्तीसी पूर्णिमा के विषय में जानकारी दे रहे हैं। पिछले वीडियो में हमने आपको magh Purnima की तिथि और शुभ मुहूर्त बताया था। यदि आपने अभी तक पिछला वीडियो नहीं देखा है तो Shyama shyam ke bhakt इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और लाइक का बटन भी दबाइए। माघ स्नान का क्या महत्व है और विधि क्या है, माघी पूर्णिमा को बत्तीसी पूर्णिमा क्यों कहते हैं, यह सब जानने के लिए वीडियो को अंत तक अवश्य देखें। माघ स्नान पौष मास की पूर्णिमा से माघ मास की पूर्णिमा तक किया जाता है। माघ मास की पूर्णिमा दान को लेकर एक विशेष बात प्रचलित है। दरअसल हर पूर्णिमा पर गंगा स्नान और दान का महत्व होता है, लेकिन माघ मास की पूर्णिमा को कहा जाता है कि स्वयं भगवान विष्णु गंगा जी के जल में निवास करते हैं और सभी देव इस दिन प्रयाग में स्नान करने के लिए आते हैं। इसके अलावा इस दिन जो दान पुण्य किया जाता है उसका बत्तीस गुना फल इंसान को मिलता है, इसलिए इस पूर्णिमा को बत्तीसी पूर्णिमा भी कहते हैं। प्रयाग में पूरा माघ मास में कल्पवास करके त्रिवेणी स्नान करने का अंतिम दिन ही magh Purnima होता है। पूर्णिमा तिथि भगवान विष्णु और चंद्रदेव को समर्पित की जाती है। इस दिन प्रयाग में गंगा स्नान करने से समस्त इच्छाएं पूरी होती हैं और मोक्ष की भी प्राप्ति होती है। भगवान विष्णु जी का पूजन, पितरों का श्राद्ध और गरीब ब्राह्मणों को दान करने का विशेष फल होता है। अब बताते हैं दान में क्या-क्या दे सकते हैं। इस दिन निर्धनों और ब्राह्मणों को वस्त्र, तिल, कंबल, गुड़, कपास, घी, लड्डू, फल, अन्न और पादुका का दान करना चाहिए। गरीबों को भोजन भी कराना चाहिए। अब माघी पूर्णिमा की पूजा विधि बताते हैं। माघी पूर्णिमा के दिन सुबह सूर्योदय से पहले ब्रह्म मुहूर्त में किसी पवित्र नदी में स्नान करना चाहिए, या फिर किसी नदी आदि में ना जा सकें तो घर पर ही नहाने वाले जल में गंगा जल और तिल मिलाकर स्नान करें। सूर्योदय से डेढ़ घंटा पहले के समय को ब्रह्म मुहूर्त कहा जाता है। जैसे कि आजकल सूर्योदय सात बजे हो रहा है, तो सात बजे से डेढ़ घंटा पहले साढ़े पाँच बजे तक स्नान कर लें। स्नान करने के बाद व्रत का संकल्प लें और पीले वस्त्र धारण करें। अपने सेवित विग्रह को, लड्डू गोपाल जी को या शालिग्राम जी को पंचामृत से स्नान करवाएं और भगवान का बढ़िया सा श्रृंगार करें।
और मखाने की खीर बनाकर तथा आटे का चूरमा बनाकर भगवान को भोग लगाएं। सत्यनारायण व्रत कथा सुनकर आरती भी करें। सत्यनारायण व्रत कथा हमारे चैनल पर ऑलरेडी उपलब्ध है, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। भगवान को तुलसी दल भी अर्पण करें। इस दिन रविवार होने की वजह से एक दिन पहले ही तुलसी दल तोड़कर रख लें। भगवान सूर्य देव को सूर्य मंत्र का जाप करते हुए अर्घ भी दें। हो सके तो इस दिन हवन आदि भी करें। हवन में सफ़ेद तिल और काले तिलों का प्रयोग करें। भगवान के नाम का जाप करें और कीर्तन आदि में समय व्यय करें। अब इस जानकारी को अन्य लोगों तक भी शेयर करें। Please like, share and subscribe. Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Ram Hare Ram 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 Hare Hare.